नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Share Market में। बात करेंगे जेपी पावर की, तो बिल्कुल डिटेल में कवर करेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स, उसके अलावा कंपनी के एनालिसिस और कंपनी के आपको रेवेन्यू जनरेट करके दे रही है, सभी चीज़ों को डिटेल में कवर करेंगे। सबसे पहले बात करें कंपनी की तो थ्री थाउजेंड करोड़ की मार्केट कैप है। बात करें स्टॉक के पीई की तो नाइनटीन पॉइंट फोर, उसके अलावा करंट प्राइस कंपनी का फोर रुपीज़ और बुक वैल्यू हमारे पास फिफ्टीन रुपीज़। तो ये एक पॉजिटिव साइन है कंपनी की बुक वैल्यू कंपनी के करंट प्राइस से काफ़ी ज़्यादा है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो टू परसेंट और डिविडेंड यील्ड हमारे पास है जीरो परसेंट। अब चलते हैं नेक्स्ट और बात करें यहाँ पे हमारे पास प्रोज और कॉन्स की, तो यहाँ पे कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ ट्वेंटी टू परसेंट तक इंक्रीज हुई है। देन उसके बाद बात करें कॉन्स की तो हमारे पास कंपनी की सेल ग्रोथ भी फोर परसेंट तक कम हुई लास्ट फाइव ईयर्स में। उसके अलावा प्रमोटर्स की होल्डिंग भी काफ़ी कम है। देन कंपनी के प्लेज स्टॉक्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं। तो काफ़ी चीज़ें यहाँ पे कंपनी के रिलेटेड यहाँ पे आपको बताई हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट तो बात करते हैं शेयर के रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन की। सबसे पहले यहाँ पे देखें तो हमें लॉ सर्किट देखने को मिला है। लास्ट फाइव डेज़ की बात करें तो नेगेटिव रिटर्न्स हैं एट परसेंट के। लास्ट वन मंथ में भी नेगेटिव है, लेकिन सिक्स मंथ में यहाँ थर्टी थ्री परसेंट के रिटर्न्स है। बात करें वन ईयर की तो फिफ्टी वन परसेंट के रिटर्न्स है। अब मैक्स चार्ट की बात करें तो हमारे पास कंपनी का मैक्स चार्ट हमारे पास बिल्कुल डेड है। जैसे कि आप देख सकते हैं कभी एक टाइम था जब कंपनी का जो प्राइस था हमारे पास लगभग वन हंड्रेड एंड इलेवन रुपीज़ या फिर वन हंड्रेड ट्वेंटी एट रुपीज़ का कंपनी का प्राइस गया था। लेकिन अभी बात करें तो बिल्कुल कंपनी का जो प्राइस है वो हमारे पास एक रुपीज़ ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव पैसे आप देख सकते हैं, सेवेंटी पैसे, तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। तो अब इसके पीछे का रीज़न अगर मैं आपको बताऊं तो इस समय मार्केट में इतनी ज़्यादा लिक्विडिटी आ चुकी है कि जो न्यू बिगनर्स आ गए हैं वो हमारे पास बिना किसी स्टडी से, बिना किसी एनालिसिस के सिर्फ एज ए कंपनी का प्राइस देखकर आप उसमें जो है इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपको इन स्टॉक्स में अभी रैली देखने को मिल रही है। बाकी अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो हमारे पास जो स्टॉक्स हैं जो बिल्कुल डेड हो चुके हैं, लेकिन फिर भी हम इसको फंडामेंटली कवर करते हैं कि ये कंपनी फंडामेंटली हमारे पास कैसी है, क्योंकि जेपी ग्रुप का स्टॉक है, काफ़ी बेहतरीन स्टॉक है, पावर सेक्टर का स्टॉक है, नो डाउट अच्छा स्टॉक है। अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पे रिजर्व की तो यहाँ पे आप देखिए टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड करोड़ का रिजर्व था, फिर नेगेटिव में गया। देन यहाँ पे अच्छा खासा इंक्रीज देखने को मिला है थर्टी सेवन हंड्रेड करोड़ का रिजर्व। तो ये एक पॉजिटिव साइन है कि जो कंपनी हमारे पास है वो नेगेटिव से निकलकर अच्छे खासे इंक्रीज में आई है। देन लॉन्ग टर्म की बात करें तो फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ का कंपनी के ऊपर लॉन्ग टर्म में डेट है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि कंपनी ने नो डाउट काफ़ी अभी तक काफ़ी ज़्यादा कम किया, लगातार कम किया है, लेकिन फिर भी कंपनी को भी काफ़ी ज़्यादा डेट है। उसके अलावा बात करें यहाँ पे शॉर्ट टर्म की तो शॉर्ट टर्म में फोर हंड्रेड सिक्सटी फाइव करोड़ का डेट है। लास्ट क्वार्टर में फाइव हंड्रेड का था, उससे पहले थर्टीन हंड्रेड। तो यहाँ पे भी कंपनी ने कम किया है, लेकिन अभी भी कंपनी के ऊपर फोर हंड्रेड करोड़ का डेट शॉर्ट टर्म में है।
बात करें टोटल एसेट्स की तो 17,300 करोड़ के हैं, पहले 17,600 थे, उससे पहले 23,900 करोड़। तो कंपनी के एसेट्स में पास कम हुए हैं। फंडामेंटली बात करें तो कंपनी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, हालांकि कंपनी ने अपना रिजर्व काफ़ी इंक्रीज़ किया है, लेकिन कंपनी के ऊपर डेट काफ़ी ज़्यादा है और कंपनी के एसेट्स भी हमारे पास काफ़ी कम हुए हैं। देन अब रेवेन्यू वाइज चेक कर लेते हैं कि कंपनी वाइज रेवेन्यू कितना जनरेट करके आपको दे रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्च के मंथ में 956 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था, जो कि जून के मंथ में हमारे पास जो है 914 करोड़ का हमारे पास रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया। तो यहाँ पे भी हमें गिरावट देखने को कंपनी के रेवेन्यू में मिली है। देन बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो 28% प्रमोटर्स की होल्डिंग है, काफ़ी कम है, 35% डीआई की है और उसके अलावा 36% पब्लिक के पास है। तो यहाँ पे एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो निकल के कंपनी का हमारे पास आया है वो ये है, कंपनी के 87% स्टॉक्स का प्लेज होना। जैसे आप देखिए कि कंपनी के 28% जो स्टॉक्स है हमारे पास सिर्फ प्रमोटर्स के पास है, उसमें से भी 87% स्टॉक प्लेज है। और कंपनी के जो स्टॉक्स है प्लेज तब होते हैं जब कंपनी को बैंक लोन देने से मना कर देता है और फिर कंपनी अपने जो स्टॉक्स हैं उनको प्लेज रख कर जो है लोन लेती है। तो तब जहाँ हमारे पास कंपनी के स्टॉक्स जो प्लेज होते हैं, इसलिए कंपनी के पास 87% स्टॉक्स जो है प्लेज हैं। तो दोस्तों अगर मैं ओवरऑल बात करूँ तो नो डाउट काफ़ी अच्छा स्टॉक है, रेवेन्यू वाइज भी बेटर है, उसके अलावा रिजर्व भी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पे कंपनी के ड्रॉबैक भी काफ़ी है क्योंकि कंपनी पर डेट भी काफ़ी है, उसके अलावा कंपनी के प्लेज स्टॉक्स भी काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन पावर सेक्टर का स्टॉक है, पेनी स्टॉक आपको अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। हालांकि यहाँ पे आपको थोड़ी गिरावट आने वाले टाइम में और देखने को मिल सकती है। अगर आपके पास स्टॉक है तो आप इसमें एवरेज बना सकते हैं। बाकी आप खुद स्टडी कीजिए, खुद एनालिसिस कीजिए और उसके बाद ही आप इन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, क्योंकि ये काफ़ी रिस्की स्टॉक होते हैं। इसमें आप एज ए गैम्बलिंग थोड़ा सा अमाउंट ही इन्वेस्ट कीजिएगा ताकि अगर इसमें और गिरावट भी आपको मिले तो आपको ज़्यादा नुकसान ना हो। बाकी दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। इसके अलावा आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। धन्यवाद।